यूपी और उत्राखंट की खबरों के लिए एबीपी गंगा को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं और अब एक एहम खबर कल इंडियन मेडिकल असोसियेशन की हरताल है प्राइवेट हॉस्पिटल डाइगनॉस्टिक सेंटर से लेखे इस्पाफलोजी लाब्स बन रहेंगी प्रदेश के निजी हॉस्पिटल में OPD नहीं खुलेगी एमर्जन्सी और कोविट को छोड़कर सभी सेवाई अस्पतालों में ठप रहेंगी सरकारी अस्पतालों पर भी इसका असर पड़ेगा और सुबाच्छे बजे से ये हरताल शुरू हो जाएगी यूपी में 24 गंटे की हरताल की ये तैयारी है दरसल आयूरवेदिक डॉक्टरों को सरजरी अधिकार देने का ये पूरा मामला है जो उन्हें नहीं दिया गया और केंद्रस सरकार से अधिकार देने से आई एम में ने नाराजगी जताई है सीधे अब आपको लिए चलते हैं लखनाव से शैलेश अरोड़ा हमारे साथ जुड़ रहे हैं शैलेश विस्तार से बताईगा क्या नाराजगी है रोक्टर्स की आसा देखिये केंद्र सरकार में अभी हाली में जो आयूरवेट के डॉक्टर्स हैं उनको भी सरजरी का अधिकार देने से समंद्रित विवस्ता लागू किये जिसके विरोध में अब इंडियन मेडिकल एसोसियेशन आ गया है उनका जो लकातार विरोध चला था आयूरवे के बैनर तले जो डॉक्टर्स है वो हरताल पर रहेंगे सुबा छे बजे से इनकी हरताल शुरू होगी वैसे तो इंडियन मेडिकल एसोसियेशन ने बारा घंटे की हरताल पस्तावित की ती सुबा छे से शाब छे बजे तक लेकिन वागर बात उत्तर तरदेश की करें तो देश में जो आये में है वो करीब 24 घंटे की हरताल की सैयारी में है निशित रूप चैसे में जो चिकित सा सेवाए है वो प्रभावित होगी मरीजों को इसकी वैसे समस्या आना तैमान कर चलिए अला कि कोविट काल है इसको देखते हुए जो कोविट की ओपीडिया क्या इलाज जिन जगाओ पर चलता है या जो इमर्जन्सी है अस्पतालों की वहाँ पर इस हरताल को नहीं रखा जाएगा वहाँ पर काम चलता रहेगा लेकिन बाकी जित्ती भी ओपीडी है या जो इलेक्टिव सब्ज़री है या जिन को आगे तामान को चोड़का क्या शालेश अप्डेट के लिए